हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी फ्रेंड दीप और आज की वीडियो में हम जा रहे हैं barbeque nation. वैसे तो barbeque nation की फ्रेंचाइजीज ऑल ओवर इंडिया में सारी जगह है, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ दिल्ली Saket का barbeque nation. मैंने यहाँ पे टेबल फ़ोन करके प्री बुक कराया था, तो अगर सैटरडे संडे पीक टाइम है तो टेबल मिलना मुश्किल हो जाता है, तो आप एडवांस बुकिंग भी कर सकते हो। पर पर्सन का चार्ज होता है eight hundred and sixty rupees inclusive of taxes. लेकिन आप अगर मंडे टू वेडनेसडे के बीच में जाते हो तो लंच का चार्ज थोड़ा सा कम होता है। Barbeque Nation की यूनिक बात यही है कि यहाँ पे आपका टेबल पे ही बारबेक्यू सर्व किया जाता है। यहाँ पे जो डिशेस होता है वो अनलिमिटेड होता है, मतलब बारबेक्यू भी आपको अनलिमिटेड मिलेगी, मेन कोर्स, स्वीट्स जो भी चाहिए आप जितना खाना चाहते हो आप खा सकते हो। यहाँ पे आपको कंटिन्यूसली उन लोग सर्व करते रहेंगे जब तक आप अपने टेबल पे रखा हुआ फ्लैग डाउन ना कर दो। मैंने यहाँ पे खाया था वेज शाही बिरयानी, उसके बाद में यहाँ पे प्लेन राइस था, दाल मखनी थी, यहाँ पे वेज कोरमा था और उसके बाद यहाँ पे पनीर की सब्जी थी, एक और वेज सब्जी थी यहाँ पे, और उसी के साथ साथ यहाँ पे नूडल्स था और एक चाइनीज़ ग्रेवी भी थी और यहाँ पे वेज सूप भी था। और यहाँ पे काफ़ी सारा वैरायटी में सैलेड सर्व किया हुआ था, बहुत ही डिलीशियस लग रहा था। अब देखते हैं नॉनवेज में क्या है। नॉनवेज में भी यहाँ पे सूप बना हुआ था जो कि चिकन सूप था और यहाँ पे चिकन था, अंडा था, then यहाँ पे, अ, मटन है एंड चिकन भी है एंड यहाँ पे चिकन बिरयानी है। तो ये सारा कुछ मेन कोर्स में सर्व किया था। और स्वीट्स तो आप पूछो ही मत, ओ my goodness, barbecue के जैसे स्वीट्स तो कहीं नहीं मिल सकते हैं। केक से लेके पेस्ट्री से लेके शाही टुकड़ा, fruits, cup cake, rasmalai, rasgulla, gulab jamun, jelly, oh my god, बहुत सारी वैरायटी की मिठाइयाँ यहाँ पे हमको मिली थी खाने के लिए। कम से कम 10 से 15 स्वीट डिशेस अवेलेबल थे खाने के लिए। और trust me guys, every day ये डिशेस चेंज होते हैं, एवरी डे ऑप्शंस अलग मिलेंगे आपको यहाँ पे। बारबेक्यू में हमें सर्व किया गया था प्रॉन्स, बासा फिश, चिकन और बहुत सारे आइटम्स। एंड वेज में आपको मिल जाएगा mushroom, potato, paneer and pineapple और उसके अलावा भी काफ़ी सारे आइटम्स हैं जो उन लोग डायरेक्टली प्लेट में सर्व करते हैं। और इसी पैकेज में एक कॉम्प्लीमेंट्री ड्रिंक आपको मिल जाएगी। और सबसे लास्ट में हमने यहाँ पे खाई कुल्फ़ी और उसमें भी काफ़ी सारे वैरायटी अवेलेबल थे, पिस्ता, केसर, कुल्फ़ी, मैंगो, तो जो भी आपका चॉइस है आप उसके हिसाब से खा सकते हो। एक अच्छी बात इनकी ये है कि अगर आप वहाँ पे कोई बर्थडे, एनिवर्सरी या कोई भी चीज़ सेलिब्रेट करने के लिए जा रहे हो तो वहाँ के मैनेजर को बस आपको पहुँचते ही बता देना है और आपको एक फ्री केक मिलता है जिससे कि आप वहीं पे बर्थडे सेलिब्रेट कर सकते हो। और हाँ, केक काटने के बाद में आप उनको बोल सकते हो और वो ये केक आपको पैक करके देते हैं, आप घर भी उसको ले जा सकते हो। Friends, that's all about Barbeque Nation. See you soon in the next video. Bye bye.